तो भाई स्कोडा ने अपनी पहली सब कॉम्पैक्ट एसयूवी लॉन्च कर दी है KYLAQ नाम की। और इसके राइवल की बात करें तो नेक्सॉन, वेन्यू, सोनेट, ब्रेजा ये सभी इसके राइवल होने वाले हैं। इंजन की बात करें वन लीटर पेट्रोल इंजन इसमें मिलेगा आपको 117 bhp की पावर मिल जाएगी, 20 की एमपीएल की माइलेज मिलने वाली है। कुछ ज़्यादा वेरिएंट नहीं, सिर्फ चार वेरिएंट ही इसमें लॉन्च किए गए हैं। अभी सभी के प्राइस नहीं आए, सिर्फ बेस वेरिएंट यानी कि क्लासिक का प्राइस आया है सात लाख नब्बे हज़ार रुपये, जो कि ऑन रोड आपको नौ इक्कीस तक या फिर नौ पच्चीस तक पड़ जाएगी। तो मेन हमारी जो वीडियो है वो है कलर ऑप्शंस के बारे में। तो कलर ऑप्शन में भी इन्होंने ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं रखी, पांच कलर ऑप्शन लॉन्च किए गए हैं, कोई भी डुअल टोन वगैरह का झंझट नहीं रखा, वो आप बाहर से करवा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कलर ऑप्शंस के बारे में और आपको कौन सा कलर लेना चाहिए इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों जब कोई नई गाड़ी लॉन्च होती है तो वो अपना ही कोई नया कलर लॉन्च करती है, वैसा ही KYLAQ में भी किया गया है। तो इसमें ऑलिव गोल्ड नाम का एक नया कलर लॉन्च किया गया है जो कि ग्रीन कलर है और काफ़ी शाइनी वगैरह आपको देखने को मिलता है। देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, रोड पे भी काफ़ी अच्छा लगता है। यूरोपियन देशों में या अमेरिकन कंट्रीज़ में ऐसे कलर की डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। बात करते हैं हमारे देश की, तो हमारे देश में ऐसे जो कलर है बहुत कम बाय किए जाते हैं। अगर मेरी पर्सनली बात करें तो आपको ये कलर ट्राई करना चाहिए अगर आपने गाड़ी 10 साल तक लेनी है तो 10 साल तक रखनी है, क्योंकि ये स्कोडा की गाड़ी है तो कलर का कोई झंझट नहीं है, कलर सालों साल एक जैसा ही रहेगा, कोई भी फेड वगैरह होने वाला नहीं है, क्योंकि कलर की क्वालिटी इनकी बहुत बढ़िया रहती है। बात करते हैं स्क्रैचेस की और धूल मिट्टी की। अगर साफ़ सफाई की बात करें तो ये कलर आपको साफ़ सफाई मांगेगा, साफ़ सफाई करनी पड़ेगी। स्क्रैचेस वगैरह आ जाए तो स्क्रैचेस वगैरह आपको एजेंसी से ही ठीक करवाने पड़ेंगे। बाहर से अगर आप कहें कि मैं बाहर से ठीक करवा लूँ तो ये कलर आपको बाहर नहीं मिलेगा क्योंकि नया कलर है। बाकी अगर आप इनिशिएटर बायर हैं, कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो इस कलर की तरफ जा सकते हैं। दूसरा कलर है टोर्नाडो रेड, जिसे हम रेड कलर बोलते हैं। रेड कलर की डिमांड बड़ी गाड़ी में बहुत कम हो गई है और ये सब फोर मीटर एसयूवी है, तो आप अपने आसपास एक बार नज़र घुमा के देखें कि आपने रेड कलर में कितनी गाड़ियाँ देखी हैं। तो रेड कलर की डिमांड बहुत कम है ऐसी गाड़ियों में, क्योंकि रेड कलर जो है साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा मांगता है, रीसेल का इशू पड़ जाता है। अभी कुछ लोग बोलेंगे कमेंट का कि रीसेल का कोई झंझट नहीं रहता, लेकिन फिर भी होता है ये चीज़, जब आप बेचने जाएंगे गाड़ी तो रीसेल में भी फ़र्क पड़ता है। बात करते हैं स्क्रैचेस वगैरह की, तो स्क्रैचेस वगैरह बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, थोड़ा सा स्क्रैच लग जाए तो आपको अलग ही दिखाई देगा। धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा पता चलेगी, आपको रोज़ साफ़ सफाई करनी पड़ेगी गाड़ी की। इस वजह से लोग रेड कलर कम बाय कर रहे हैं। पहले बहुत ज़्यादा बाय करते थे, लेकिन अब बड़ी गाड़ी में कम ही बाय करते हैं। बाकी आपकी पर्सनल चॉइस है कि आप लेना चाहते हैं या नहीं। तीसरा कलर है कार्बन स्टील। इन्होंने ब्लैक कलर लॉन्च नहीं किया, कार्बन स्टील लॉन्च किया है। एक तरह का ये चारकोल कलर है फुल्ली ब्लैक नहीं है, थोड़ा सा ग्रे शेड आपको देखने को मिलेगी। अगर आप ये सनलाइट में देखेंगे तो आपको चारकोल की शेड देगा, अगर ये थोड़े छाँव में होगा तो पूरी ब्लैक शेड देगा। तो जो लोग ब्लैक कलर लेना चाहते हैं वो इस कलर की तरफ जा सकते हैं। बाकी ब्लैक कलर का यही है कि ब्लैक कलर साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा मांगता है, स्क्रैचेस वगैरह बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं और बड़ी गाड़ी है तो साफ़ सफाई मांगेगी ही, रोज़ मांगेगी और धूल मिट्टी का बहुत ज़्यादा पता चलता है। बाकी रीसेल की बात करें तो पहले रीसेल थोड़ी कम थी लेकिन अब ठीक हो गई है, अब लोग ब्लैक कलर डिमांड कर रहे हैं। स्कोडा का ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है। चौथे नंबर पे आ जाता है ब्रिलियंट सिल्वर। ये वही सिल्वर कलर है जो कि आप बाकी गाड़ियों में भी देख रहे हैं, लाइट ग्रे जिसे बोल देते हैं और सिल्वर कलर बोल देते हैं। अगर आपको कोई कलर पसंद नहीं आ रहा, कोई समझ नहीं आ रहा, तो आप बेझिझक सिल्वर कलर की तरफ जा सकते हैं। सिल्वर कलर में आपको सिल्वर कलर में आपको ज़्यादा साफ़ सफाई नहीं करनी पड़ेगी, धूल मिट्टी का ज़्यादा पता नहीं चलता। स्कोडा जो ऐसे ब्रांड हैं इनमें ये सिल्वर कलर बहुत ज़्यादा बिकता है क्योंकि क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो आप सिल्वर कलर की तरफ भी जा सकते हैं। और लास्ट जो कलर है वो है हम सभी का फेवरेट कैंडी वाइट, जिसे हम वाइट भी बोल देते हैं। तो वाइट कलर एवरग्रीन कलर है और अगर आप एसयूवी बाय कर रहे हैं तो वाइट कलर की तरफ जा सकते हैं। वाइट को आप डुअल टोन भी कर सकते हैं बाहर से, तब ये और ज़्यादा बढ़िया लगेगी। बाकी बी पिलर तो ब्लैक किए हुए हैं, आप रूफ भी ब्लैक करवा सकते हैं, तब गाड़ी और अच्छी लगेगी। अगर वाइट भी रहने दें तो साफ़ सफाई का कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, स्क्रैचेस वगैरह भी ज़्यादा दिखाई नहीं देते और इजीली आप बाहर से भी ठीक करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ पांच कलर लॉन्च किए गए हैं SKODA KYLAQ में। आपको कौन सा कलर पसंद है कमेंट करके ज़रूर लिखें। बाकी इसमें डेटोना ग्रे या फिर ग्रे कलर लॉन्च नहीं किया, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा डिमांडिंग कलर है। बाकी डुअल टोन भी इसमें लॉन्च नहीं किए गए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.